गुद्बॉर्णिंग एरुवन तो सबसे पहले हम बैंक निफ्टी के बारे में बात कर लेते हैं यहां पे में बहुत बड़ा गैप नजर आ रहा है ऐसे गैप के बाद अगर कोई यहां पर बाय करके गया होगा उसे बहुत अच्छा प्रोफिट मिला होगा और जो सेलिंग क करके गया होगा वो मार्केट में ट्रैप हो गया होगा लेकिन अब हम यहां पर कैसे काम कर सकते हैं देखिए डारेक्ट यहां पर ऐसे लेवलीबल नहीं है उपर की साइड अपना ब्यारी स्पान्सों का रेजिस्टेंस लेवल है तो यहां से हमें कंटिन्यू सेलिंग इंदर ट्रेड बनाने वाल है और ऐसा है निफ्टी के अंदर रहने वाल है अब देखिए हम भी चाहते थे कि मार्केट ऊपर जाए लेकिन यहां लेडी गैप हो गया तो अपरेटर यहां पर क्या करेगा डारेक्ट सेलिंग करेगा तो यह सबसे आसान रास्ता है ट्रेड क तो चलिए यहां पर मार्केट के अंदर पोजिशन बनाने वाले हैं हम यहां पर सेलिंग साइट का ट्रेड बनाएंगे मार्केट ऊपर तो जा रहा है लेकिन इसको जाना नहीं चाहिए यह जश्ट आपको दिखाने के लिए उपर जा रहा है जाएगा नहीं तो यहां पर ह क्या करेंगे 800 quantity को buy कर लेते हैं उसके बाद अपना second portion बनाएंगे 800 quantity को यहां पर भी add कर लेते हैं उसके बाद अपना nifty तो बहुत ही अच्छी जगह से resistance ले रखा है और retracement वगरा भी ठीक हो रहा है और market के अंदर में selling करना भी है तो यहां पर भी हम क्या करेंगे 900 quantity को buy कर ले तो यह market में अपना 8000 के राउंड लोस नजर आ रहा है बात कर लेते कि market के अंदर हमने position क्यों बनाए देखिए यह बात तो में पता थी कि कहीं ना कहीं market को कि जो buying करके बैठें उनका profit हो जाएगा और जो selling करके बैठें वो market के अंदर trap होने वाले क्योंकि market ने कहां पर resistance ले रखा था यहां पर resistance ले रखा था मैंने आपको काफी अच्छे से explain किया था लेकिन market ने क्या किया बहुत बड़ा gap open हो गया तो इससे क्या हो गया buyer को direct profit मि आना है अगर 42-500 का breakout हो जाता तब हमें सोचना पढ़ता कि market बताने कितना उपर जाएगा लेकिन 42-500 का market ने बहुत अच्छी जगह से resistance लेकर continue selling में आ गया और निफ्टी भी बहुत अच्छी जगह से resistance लेकर selling में आ रहा है तो यह market selling में जाएगा ऊपर नहीं जाने वाला operator क क्या चाहिए था कि यहां पर जो buying करके बैटें उनका थोड़ा बूत profit हो जाए हाँ जो selling करने की कोशिश करें कि market selling में जाने वाला है उनको trap कर दे उसके बाद market को selling में मैं लेकर आ जाओ यह operator का यहां पर mind game था तो हमें दिक्कत होई नहीं अगर market यहां पर open होता तब हमें क्या करना पड़ता मार्केट में morning में छोटा सा selling का maybe buying का trade मिलता उसके बाद दुबारा सी market selling में आ जाता आना इसको selling में था लेकिन यह अच्छी बात हुई कि market में कोई बड़ा gap open हो गया तो हमें कोई दिक्कत भी नहीं होने वाली selling में market आने वाला है हाँ थोड़े बहुत के आसपास जा सकते हैं अगर profit बनना शुरू करें और अगर loss होगा तो 90,000 के आसपास से हम market में निकल जाएंगे क्योंकि momentum के उपर depend रहेगा अभी अपना nifty में तो चल रहा है bank nifty थोड़ा बहुत पीछे रहने कोशिस कर रहा है तो कोई दिकत वाली बात नहीं यह भी आ ज करना चाहिए और operator को trader की तरह काम नहीं करना चाहिए operator क्या करता है market से fight करता है कि अगर उपर जा रहे तो उसको नीचे लेकर आएगा तो हमें वो काम नहीं करना है हमें just market के साथ चलना है अगर नीचे आएगा तो मैं काम कर लूँ आपकी साथ अगर नीचे नहीं आ रहे त अभी तो देखे मेरे लिए तो काफी ज़्यादा possibility की market को selling में आना चाहिए, हाँ ऊपर चला ही जाएगा तो फिर मैं loss लेकर निकल जाओंगा, क्योंकि मैंने आपको क्या बता है, market से fight नहीं करना है, just market में आपको trade करना है, और market के में साथ चलने कोशिश करना है, और जैसा भ वाली बात नहीं, अभी भी हम direction में गलत नहीं, market यहां से गिर जाएगा, और यहां पे हम क्या करेंगे, कुछ quantity को भी add कर लेते हैं, क्योंकि market को अभी उपर नहीं जाएगा, यहां से continue selling देखने को मिलेगा, हाँ entry थोड़ा सा गलत हो गया, क्योंकि लालच आ रहा था कि market continue गिर जाएगा, तो इसलिए entry तो मैं मानता हूं गलत हो गया, लेकिन हमारा direction सही है, यहां पे market अभी भी गिरावट में आने वाला है, तो यहां पे हम क्या करेंगे, कुछ quantity add कर देते हैं, ताकि जो loss है, वो जल्दी से profit में convert हो जाए, और loss हम बढ़ाने वाले नहीं है, वही loss रखने वाले 90,000 के अगर उपर जाएगा, तो मार्केट से निकल जाएगे, ठीक है, तो जश्ट हमने यहां पे quantity अपना add कर लिया, अभी market के अंदर हमें कोई भी upside का momentum देखने को नहीं मिलिया, continue selling market के अंदर आएगा, तो जश्ट वेट करते हैं यहां पे, अभी आ जाना लगबग 440 के आजपा से reject किया है, और यह level मैं आपको काफी पहले भी बता चुका हूँ, कि अगर market यहां पे पहुंचता है, तो आप market को short कर सकते हो, लेकिन आज की दिन क्या हुआ था, gap open हुआ था, लेकिन अब market ने exactly यहीं से resistance लिया है, तो अब market को यह breakout नहीं करना चाह तो अभी market के अंदर हमें continuous selling देखने को मिलना चाहिए, फिर भी अगर market के अंदर 400, यह जो भी high market ने बनाए, 440 का यह बनाए, अगर यह close करता है, तो फिर जो मैं सोच रहा हूँ, उसकी उपर मुझे doubt होगा, तो just wait करेंगे, अभी अपना 17,000, 13,000 के round loss ने जरा रहा है, कम तो हो गया है, लेकिन अभी भी हम profit में market के अंदर नहीं आया है, लेकिन आज आएंगे ज़्यादा time नहीं लेगा, अगर market नीचे चलना शुरू किया तो, तो यहां पर ही अपनी position में कुछ profit चलना शुरू हो चुका है, और market में जो buying आया था, वो complete selling में convert हो गया है, लेकिन निफ्टी closing price के आसपास आएगा, तो में भी कुछ upside का momentum करे, तब तक बैंक निफ्टी कुछ upside का momentum और करना शुरू करेगा, तो वहां पर हमारा loss बगरा हो सकता है, otherwise market में हमारा profit बन जाएगा, लगता तो ऐसा है, और देखें market के अंदर क्या होता है, यहां पर एपनी position में 51 1000 के round profit नजराना शुरू हो चुका है, और market में बड़ा ही अच्छा selling का momentum आया हुआ हमें कोई दिक्कत हो नहीं रही, और market अगर ऐसे चलता गया, तो market में हम जल्दी target के आजपास पहुंच जाएंगे, तो देखते है market के अंदर, हाँ थोड़ा बहुत देखें, परिशान त बगरा तो करेगा, लेकिन overall अपना यहां पर market के अंदर profit बन जाएगा, कोई दिक्कत यहां पर नहीं होगा, तो just wait करेंगे, अभी अपना 30,000, 29,000 के round profit नजरा रहा है, तो चलिए, यहां पर हम market के अंदर अपना position को card देते हैं, जादा लालच नहीं करेंगे, क्योंकि जो ह market का पता था कि market को नीचे आना है, तो हमने कुछ quantity को एड कर लिया, जिस वज़े से हमें profit थोड़ा सा जल्दी मिल गया, ऐसा नहीं कि अगर मैं quantity एड नहीं करता तो profit नहीं होता, अभी भी market नीचे जाने वाला है, और मैं आपको यह बोला हूँ कि आपको भी selling करना है, जब कि अगर हमारा ठीक price मिलता, एक अच्छी जगाया पर हमारा portion बनता, तो यहां पर बहुत अच्छा profit बना सकते थे, थोड़ा पहले में low ज़्यादा नजर आ गया, उसके बाद हमें profit मिल रहा है, तो वो मुझे ज़्यादा अच्छा लग रहा है, इसलिए मैं market से निकल रहा है, और मैं सोच भी वैसा ही रहा हूं, तो market के अंदर काम करने में जल्दवाजी कर लिया, थोड़ा सा मैं गल्ती मानता हूं, लेकिन overall market के अंदर profit बन गया, तो वो भी मारे लिए बहुत अच्छी बात है, तो आज का net profit रहेगा, 86,000 के round portion का बनाया था, 9 बस कर 20 minute के round portion बना हो गया, तो वो control में नहीं होने का दिक्कत हो जाता है, तो इसलिए मैं काम नहीं करा, otherwise यहां पर positionally भी अगर किसी हो sort करना है, तो market को कर सकता है, अच्छे point market में निकाले जा सकते हैं, हो सकता है, आज यह 42,000 का breakdown कर दे, तो वो तो देखे आने वाला time ही बताएगा, लेकिन अभी हमें ऐसा नहीं सोच रहे हैं कि ऐसा करी दिया, क्योंकि market अभी तक बहुत उपर है, लेकिन अभी हमें जो काम करना था वो कर लिया, अब market को जहां जाना है, वो चले जाने दो, तो आज के लिए इतना ही धन्यवाद,